आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आचार्य श्री एक सौ आठ विद्यासागर जी महाराज के शिष्य मुनिश्री वीर सागर महाराज सत्संग ताजनगर में विराजमान हैं। छीपीटोला के निर्मल सदन में मुनिश्री आचार्य श्री विद्यासागर महाराज द्वारा लिखित मूक माटी महाकाव्य के गूढ़ रहस्यों की व्याख्या भक्तजनों के बीच कर भक्तजनों को धन्य कर रहे हैं।
आचार्य श्री 108 विद्यासागर जी महाराज के शिष्य मुनिश्री वीर सागर जी महाराज सत्संग ताजनगरी में विराजमान है। छिपीटोला के निर्मल सदन में मुनिश्री आचार्य श्री विद्यासागर जी द्वारा लिखित मूक माटी महाकाव्य के गूढ़ रहस्यों की व्याख्या भक्तजनों के बीच कर भक्तजनों को धन्य कर रहे हैं। शुक्रवार को धर्मसभा में मुनिश्री ने भक्तजनों को बताया कि आचार्य भगवान ने मूकमाटी महाकाव्य ग्रंथ में अपने त्यागमयी जीवन के दौरान मनुष्य के कल्याण के लिए इस ग्रंथ की रचना की है।
यह मूकमाटी महाकाव्य जब इसे पढ़ते हैं, इसके विषय को देखते हैं तो लगता है आचार्य भगवान की कितनी दूरदृष्टि है। वर्तमान में लोग बहुत सारे मैनेजमेंट गुरु के पास जाते हैं अपनी ज़िंदगी को व्यवस्थित करने के लिए, अपनी सोच को बदलने के लिए, अपने भीतर से उस निगेटिविटी को निकालने के लिए। बहुत सारे काउंसलर की सहायता लेते हैं, साइकेट्रिस्ट की सहायता लेते हैं, ताकि जिस दबाव में वह जीवन जी रहे हैं, जिस परेशानी में, मानसिक दुविधाओं में जो जी रहे हैं, उस मानसिकता से वह ऊपर उठ सके।
धर्मसभा में मुनिश्री ने बताया कि आचार्य श्री ने महाग्रंथ में लिखा है, जो व्यक्ति जैसा बोले और वह कर्म में वैसा ही करे तो वह व्यक्ति अपने जीवन में सफल होता है। आचार्य श्री ने ग्रंथ में यह बताने की कोशिश की है कि मनुष्य को प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने चित्त को, जीवन को समाज कल्याण में लगाना चाहिए।
आचार्य भगवान की पंक्तियों को पढ़ते हैं तो लगता है वे आचार्य भगवान, उन्होंने हम सबको वो सारे के सारे सूत्र दे दिए हैं इतने वर्षों पूर्व, जो आज दुनिया मांगने के लिए इधर उधर भागती फिरती है। आज जो मैनेजमेंट के सूत्र उन पुस्तकों में मिलते हैं, वे सूत्र भी इस मूकमाटी महाकाव्य में भरे हुए हैं। जो आचार्य भगवान ने लिखा है, एक एक पंक्ति को देखना और थोड़ा सा उनके जीवन को भी देखते जाना। कल पेज नंबर 11 में एक पंक्ति आई थी, आयास से डरना नहीं, आलस्य करना नहीं, प्रयास से, कोशिश से घबराना नहीं और जीवन में आलस्य कभी करना नहीं।
ये आचार्य भगवान ने जो पंक्ति लिखी है, उनका स्वभाव इस प्रकार का है। बिल्कुल, जैसा वो जीते हैं, उन्हीं को उन्होंने अपनी लेखनी के माध्यम से इस महाकाव्य में उतारा है। आचार्य भगवान स्वयं कभी किसी भी प्रकार के आयास से, प्रयास से डरते नहीं।
मुनिश्री ने बताया कि संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज के चरणों में कई बड़े बिजनेस टाइकोन, राजनेता और प्रोफेशनल आते हैं और उनसे जीवन में सफल होने का आशीर्वाद लेते हैं। मुनिश्री के श्रीमुख से जिनवाणी को सुनकर सभी भक्त अपना जीवन सफल कर रहे हैं। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।